आपने अक्सर अर्थशास्त्रियों को भारती अर्थविवस्था के अन ओर्गनाइज सेक्टर के बारे में बात करते सुना होगा। रोजगार की शर्तें फिक्स और नियमत नहीं होती वो अन ओर्गनाइज सेक्टर के अंतर गताता है। ब्रामेन भारत की अर्थविवस्था इसी informal economy के सहारे चलती है। ये informal economy सरकारी आंक्ड़ों में नहीं दिखती। फर ये देश की अर्थविवस्था के इंजन का लिप्रिकेंट होती है। और मुश्किल के समय देश की formal economy को सहारा देती है। अगर भारत सन्द 2008 की विश्वेव्यापी मंदी से बहुत जल्दी उभर पाया तो इसका श्रे काफी हद तक भारत के अन और्गनाईज सेक्टर को चाता है। इनफॉर्मल सेक्टर रोजगार स्रिजन में भी महत्वपूर्ण भूमिकान भाता है और छोटे छोटे लेबर इंटेंसिव और लो स्किल्ड रोजगार पैदा करके गरीबी उन्मूलन में भी हैल्प करता है। हमारे देश की फॉर्मल एकॉनमी की मस्बूती के लिए देश की इनफॉर्मल एकॉनमी की सेहत अच्छी होना जरूरी है। इसको हम एक उधारत से और अच्छे से समझते हैं। पारले जी एक अन और्गनाईज सेक्टर की कमपनी है। लेकिन इसके मश्यूर पारले जी बिस्किट के मेन उप्फुकता इसी informal sector से आते हैं। तो जब तक इस informal sector के लोगों की purchasing power बनी रहेगी, वो पारले जी बिस्किट खरीद रहेंगे। लेकिन जैसे ही उनकी आर्थिक स्थिती थोड़ी कमजोर होगी, वो अपने खर्चों में कटौती करेंगे। पारले जी खरीदना कम या बंद करेंगे। इसका direct impact पारले जी जैसी बड़ी कमपनी पर पड़ेगा। अनौर्गनाइस सेक्टर की workforce बारे में एक और इंटरस्टिंग बात ये है कि जब भी इनके हाथ में पैसा आता है तो वो इसे बैंक में जमा करने की बजाए खर्च करते हैं, जिससे एकॉनमी में पैसा जाता है और रोटेट होता है। इसे में सरकार का इस सेक्टर की तरफ ध्यान देना और भी आविश्यक हो जाता है।